जिस तरह से हमने देखा है कि अंतर्राष्ट्रीय बाजार में थोड़ी सी गिरावट देखने को मिल रही है, तो हो सकता है कि आज का दिन भारतीय बाजारों के लिए थोड़ा कमजोर हो। कल हमने देखा था कि ऊपरी स्तर से भारतीय बाजार में गिरावट देखने को मिली थी। बैंकिंग शेयरों में, खासतौर पर सरकारी बैंकिंग शेयरों में काफी ज्यादा गिरावट थी। कई सारी खबरें आई कल और उसका असर आज भी भारतीय बाजारों पर देखने को मिल सकता है। इन तमाम खबरों पर लगातार हम भी नजर बना के रखेंगे और इन खबरों के दम पर ही हमने कई सारे शेयरों का चुनाव किया जिसमें आज के ट्रेड में कहीं ना कहीं तेजी या मंदी देखने को मिल सकती है। रथ, नमस्कार आपको भी। जिस तरह से हमने देखा है कल आप छुट्टी पे थे, लेकिन कल भारतीय बाजार में देखा एक गैप अप ओपनिंग, उसके बाद ऊपरी स्तर से बाजार तेजी से गिरा। क्या ये चिंता है कि बाजार में फिर से मुनाफा वसूली हावी हो सकती है?
देखिए, मुनाफा वसूली कहूंगा इस बार मैं, और इनफैक्ट फिर से वही बात हुई है कि हमको सिंक होना पड़ेगा इंटरनेशनल मार्केट्स के साथ। जिस तरह पे ट्रेडिंग हो रही है इंटरनेशनल बाजार पर और जो यू एस के क्यूज निकल के आ रहे हैं उसका असर तो डेफिनेटली आज इमर्जिंग मार्केट्स पे पड़ा है। तमाम मार्केट्स लाल निशान में है, तो हो सकता है इंडियन मार्केट्स की भी आज गिरावट के साथ ही कामकाज होता हुआ।
बिकवाली के सौदे कितने होंगे?
बिकवाली के सौदे थोड़े ज्यादा हैं पोर्टफोलियो में इनफैक्ट।
मेरी तरफ से इनफैक्ट मेरे भी बिकवाली के सौदे ज्यादा होंगे, लेकिन शुरुआत जो मैं जिस शेयर के साथ करूंगा वो एक खरीदारी का सौदा होगा जिसमें लगता है कि आज के ट्रेड में थोड़ी मजबूती देखने को मिल सकती है कुछ खबरों के दम पर। हाइडलबर्ग सीमेंट होगा जिसमें कि आज के ट्रेड में खरीदारी करने की मैं सलाह दे रहा हूं। जिस तरह से हमने देखा है कि डालमिया भारत ने, ने बिनानी सीमेंट को खरीदा तो कहीं ना कहीं छोटे मझोले सीमेंट शेयरों में आज के ट्रेड में मजबूती देखने को मिल सकता है। बीते सत्र में देखिए शेयर में केवल एक परसेंट की गिरावट देखने को मिली थी। इस खबर के दम पे छोटे सीमेंट शेयरों की री रेटिंग होने की संभावना ज्यादा है, खासतौर पर छोटे मझोले सीमेंट स्टॉक्स की। हाइडलबर्ग सीमेंट पर बनाकर चल सकते हैं। एक सौ पैंसठ रुपए का आपको लक्ष्य रखना है, एक सौ छप्पन रुपए का लेकिन स्टॉप लॉस लगाना होगा। आज का जो अगला शेयर होगा, अब मैं बिकवाली के सौदे की बात करूंगा, आई डी बी आई बैंक होगा जिसमें कि मुझे लगता है दबाव देखने को मिल सकता है। कल जब Fast Money दस बजे का मैं कर रहा था शो, तो उसमें इस शेयर में बिकवाली करने की मैंने सलाह दी थी। उस समय केवल शेयर एक परसेंट डाउन था। बाद में देखिए ये शेयर करीब सात परसेंट की गिरावट के साथ दिन के निचले स्तर पर बंद हुआ। ये गिरावट आज भी जारी रहने की पूरी संभावना है। देखिए एक ऐसा ये बैंकिंग शेयर है जो बीते एक हफ्ते में करीब बीस परसेंट से ज्यादा चला है, एक जोरदार रैली दिखाई है, लेकिन जिस तरह से वापस से मुनाफा वसूली हावी हुई है उसमें इस बात की गुंजाइश है कि शेयर में भी दबाव देखने को मिल सकता है। यही वजह है कि बीते सत्र में शेयर में देखिए वायदा बाजार में ओपन इंटरेस्ट यानी कि ओ आई जो करीब बारह परसेंट के आसपास का घटा है, तेजी के सौदे घटे हैं, असर आज थोड़ा निगेटिव देखने को मिल सकता है। आप बहत्तर रुपए के लक्ष्य के साथ बिकवाली कीजिए, पचहत्तर रुपए पचास पैसे का आपको इसमें स्टॉप लॉस लगाना होगा।
लेकिन पहला सौदा मेरी ओर से वेदांता है। देखिए, मजबूत स्ट्रक्चर है, हो सकता है आज metal mining stocks negative play out हों, लेकिन वेदांता के लिए एक पॉजिटिव खबर यह है कि मिनिस्ट्री ऑफ माइंस ने कल गाइडलाइंस जारी कर दी निजी प्लेयर्स जो कि अब ऑक्शन कर सकेंगे कमर्शियल माइनिंग के लिए, उसके लिए गाइडलाइंस जारी हो और उसमें एक पॉइंट ये भी है कि सौ फीसदी तक एफ डी आई की मंजूरी मिल सकती है कमर्शियल माइनिंग के लिए। तो एक पॉजिटिव खबर है, वेदांता आज ड्राइव हो सकता है और वो तमाम कंपनियां जो कमर्शियल माइनिंग की होड़ में लगी हैं उनके लिए आज एक पॉजिटिव खबर निकल के आई है। वेदांता आज का टारगेट तीन सौ सैंतालीस, स्टॉप लॉस तीन सौ सैंतीस का आपको लगाना होगा। आज के ट्रेड में स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉसेस फॉलो कीजिए, ट्रेड तभी बनाएं जब तक कल की क्लोजिंग के ऊपर कोई स्टॉक निकले। इसके अलावा बिकवाली करें आज शुरुआती सत्र में जस्ट डायल में, जिसमें हो सकता है कि प्रॉफिट बुकिंग अभी और रहे।
ऊपरी स्तरों पर शेयर पर दबाव कल के सत्र में भी प्रूफ हुआ, लगभग ढाई फीसदी से ज्यादा की गिरावट देखने को मिल रही थी, लेकिन इंपॉर्टेंट है कि तमाम जो अहम एवरेजेस है उसके नीचे कामकाज कर रहा है। इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस जोन टेस्ट करने के बाद बिकवाली है तो टेक्निकली तो Sell कॉल निकलती है। चार सौ चालीस से चार सौ बयालीस तक के टारगेट्स रखें और चार सौ बावन ये आज के दिन का एक स्टॉप लॉस आपको जस्ट डायल पे लगाकर चलना होगा।
रत ये शेयर आपके पोर्टफोलियो में नहीं होता तो मेरे पोर्टफोलियो में निश्चित रूप से होता। आज के ट्रेड में दबाव देखने को मिल सकता है। लेकिन आज का जो मेरा अगला शेयर होगा अपोलो हॉस्पिटल्स होगा। इसमें क्या आज के ट्रेड में बिकवाली करने की सलाह दे रहा हूँ। बारह सौ चालीस बयालीस का एक ऐसा जोन है जो इस शेयर के लिए मजबूत रेजिस्टेंस का काम करता है। इस स्तर पर जब भी आया है शेयर वहां से फिसलता ही है। कल के ट्रेड में भी देखिए कमोबेश उसी के आसपास पहुंचा, वहीं से गिरावट देखने को मिली है बीते दो दिनों में। जिस तरह से वायदा बाजार में शेयर में मंदी के सौदे खड़े होने शुरू हुए वापस से, और ये स्टॉक ये कुछ एक ऐसा शेयर है जब बाजार में गिरावट आई थी तो इस शेयर में काफी तेज गिरावट देखने को मिली थी। आज दबाव देखने को मिल सकता है। ग्यारह सौ साठ रुपए के लक्ष्य के साथ बिकवाली कीजिए, बारह सौ पचास रुपए का आपको इसमें स्टॉप लॉस लगाना होगा। टाटा केमिकल एक शेयर होगा जिसमें कि थोड़ा बिकवाली करने की सलाह होगी। जो एग्रेसिव ट्रेडर वही इसमें ट्रेड करे, क्योंकि लो बीटा नेचर का ये शेयर है। गिरावट भी बहुत ज्यादा देखने को नहीं मिलती, तेजी भी बहुत ज्यादा देखने को नहीं मिलती है, क्योंकि अभी तक ये शेयर देखिए बाजार में जब पुलबैक रैली आई थी तो इस शेयर में कहीं से पुलबैक देखने को नहीं मिली बहुत ज्यादा, न केवल मजबूती तो छोड़िए पुलबैक भी देखने को नहीं मिली थी। ऐसे में इस बात की गुंजाइश है कि शेयर में वापस से फिर से दबाव हावी हो सकता है। जिस तरह से एस जी एक्स Nifty के संकेत थोड़े खराब देखने को मिल रहे हैं। छह सौ अस्सी रुपए के टारगेट के साथ बिकवाली करके चल सकते हैं। सात सौ दस रुपए का आपको इसमें आज के लिए स्टॉप लॉस लगाना है।
बिकवाली करनी है तो पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन एक स्टॉक हो सकता है जिसमें प्रॉफिट बुकिंग रहे। देखिए ये जो पावर फाइनेंस से जुड़ी कंपनी है पिछले कुछ दिनों में एक अच्छी तेजी दिखाई, लेकिन अब हायर लेवल पर टिकना मुश्किल हो रहा है। दो दिनों की तेजी के बाद कल के सत्र में एक भारी फॉल हायर लेवल से पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन के स्ट्रक्चर पे आता हुआ नजर आया। आज एक सौ तीन से एक सौ चार के जोन्स इस स्टॉक पे हो सकता है कि आते हुए नजर आए। आप अगर स्टॉप लॉस लगाना चाहें एक सौ नौ का तो स्ट्रिक्टली फॉलो कीजिए, लेकिन बेच कर चलें। एक सौ तीन तक के टारगेट्स पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन पे आज के लिए। एक खबर है बी पी सी एल पे लोअर एंड से जो खरीदारी है वो देखने को मिल सकती है और खबर यहां पर यह है कि बीना रिफाइनरी में हिस्सा बिक्री की योजना है, सूत्रों के हवाले से खबर है और छब्बीस परसेंट स्टेक जो है वो हो सकता है कि कंपनी बीना रिफाइनरी में बेचे। मौजूदा क्षमता जो है इस रिफाइनरी की वो लगभग छह M M T P A है। एक पॉजिटिव खबर, चार सौ छब्बीस चार सौ सत्ताईस के लेवल पे कल क्लोज हुआ। आज के लिए चार सौ तैंतीस से चार सौ चौंतीस ये एक टारगेट रहेगा और चार सौ तेईस का लगाना होगा एक छोटा सा स्टॉप लॉस।
तो मैंने रजत ने अभी तक आपको जो है आठ शेयर बताए, आठ में से कुछ शेयर खरीदारी के बताए गए हैं, कुछ शेयर बिकवाली के बताए गए। अब बात करते हैं आज के ई पी एस शेयर की। मेरी तरफ से जो बिकवाली का एक सौदा होगा, थोड़ा अग्रेसिव कॉल होगा, I T company होगी ओरेकल फाइनेंशियल से मुझे लगता है कि दबाव देखने को मिल सकता है। हालांकि
नहीं नहीं पर मेरा खरीदारी का सौदा वो I T company है।
चलिए अच्छी बात है।
<laughs>
हालांकि इसके पहले जब बाइंट्री में हमने देखा था कि तेजी देखने को मिली थी, मुझे लगा था कि दबाव देखने को मिलेगा और उसमें Sell की बात मैंने की थी, दो दिनों से दबाव देखने को मिला था। ओरेकल फाइनेंशियल एक ऐसा शेयर है जिसमें देखिए रहते बाकी I T stocks में पुलबैक रैली थी, लेकिन ये एक ऐसा शेयर इसमें पुलबैक रैली नहीं देखने को मिली है।
बीते पांच दिनों से लगातार शेयर में दबाव देखने को मिला और हंड्रेड डेमा के नीचे आके कारोबार कर रहा है। अब वायदा बाजार संकेत देखिए, इस शेयर में लगातार जो है सीरीज की शुरुआत से ही मंदी के सौदे खड़े हो रहे हैं। ऐसे में लगता है ओरेकल फाइनेंशियल में गिरावट देखने को मिल सकती है। सैंतीस सौ पचहत्तर रुपए का आपको टारगेट रखना है और तीस सौ नब्बे रुपए का, लेकिन इसमें आज के लिए स्टॉप लॉस लगाना है।
I T कंपनियां इसलिए भी क्योंकि जो डॉलर की चाल है ना अन्य करेंसीज के मुकाबले, वो इस बार सपोर्ट कर रही है तमाम I T stocks को, और हो सकता है कि वो तिमाही नतीजों पर भी रिफ्लेक्ट कर जाए। इन्फोसिस देखिए दिग्गजों के साथ रही है इस समय अगर पोर्टफोलियो बनाना है तो, क्योंकि छोटे मझौले स्टॉक्स अगर बाजार में करेक्शन आया तो अनुपात में ज्यादा टूटेंगे। एड रेटिंग कोटक की है और लक्ष्य जो है वो समझ रहे हैं कि एक हज़ार दो सौ पचास तक का एक फेयर वैल्यू इन्फोसिस पे देखने को मिल सकती है। और मैं फिर कह रहा हूं कि जो लार्ज कैप I T stocks हैं यहां पर लोअर एंड पे फिर से खरीदारी के चांसेस ज्यादा हैं। इन्फोसिस पे अगर आप ट्रेड करते हैं तो वन वन फोर जीरो ये एक स्टॉप लॉस रहना चाहिए और टारगेट वन वन एट zero तक के देखने को मिल सकते हैं। चलिए फटाफट से रिकैप देख लेते हैं कौन से ट्रेड्स आपको बताए गए हैं। शुरुआत मैंने वेदांता के साथ की है और एक खरीदारी का सौदा इसलिए क्योंकि खनन मंत्रालय ने नीलामी की गाइडलाइंस, निजी प्लेयर्स के लिए गाइडलाइंस तय की हैं, जिसमें कोल ब्लॉक माइंस में सौ फीसदी एफ डी आई की मंजूरी की बात की गई है। वेदांता आज के लिए तीन सौ सैंतालीस का टारगेट, तीन सौ सैंतीस का एक स्टॉप लॉस। जस्ट डायल और पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन दोनों ही स्ट्रक्चर्स कमजोर हैं, हाई लेवल पे प्रॉफिट बुकिंग अभी और देखने को मिल सकती है। जस्ट डायल पे चार सौ बयालीस का टारगेट है, चार सौ बावन का stop loss. Power finance corporation एक सौ तीन का टारगेट, एक सौ नौ का स्टॉप लॉस। और बी पी सी एल आज के लिए चार सौ तैंतीस से चार सौ चौंतीस के लिए खरीदें, चार सौ तेईस का लगाइए एक स्टॉप लॉस। और बतौर ई पी एस शेयर इन्फोसिस जिसमें आज का टारगेट है एक एक आठ ज़ीरो, स्टॉप लॉस एक एक चार ज़ीरो। कोटक की एड रेटिंग है और यहां पर लक्ष्य जो कोटक ने दिया है वो एक हज़ार दो सौ पचास का।
मेरी तरफ से जो पांच शेयर बताया गया, पांच में से एक मात्र शेयर हाइडलबर्ग सीमेंट होगा, इसमें आज के ट्रेड में मजबूती देखने को मिल सकती है। देखिए जिस तरह से डालमिया भारत ने बिनानी सीमेंट को खरीदा है तो ये खबर पूरे सेक्टर के खासतौर पर छोटे मझले जो सीमेंट कंपनियां उनकी री रेटिंग कर सकता है। इन खबरों के दम पे जो है हाइडलबर्ग सीमेंट मार्च के ट्रेड में मजबूती देखने को मिल सकती है। एक सौ पैंसठ रुपए का आपको इसमें टारगेट रखना है। आई डी बी आई बैंक में खरीदारी कर, बिकवाली करने की सलाह होगी। बीते सत्र में देखिए शेयर में एक जोरदार गिरावट देखने को मिली है और ये एक ऐसा बैंकिंग स्टॉक है जो बाकी बैंकिंग शेयर के मुकाबले एक शानदार रिटर्न दिया है एक हफ्ते में। अब कहीं ना कहीं जिस तरह से शेयर में जो है तेजी के सौदे घटने शुरू हुए हैं, इस बात की गुंजाइश है कि शेयर में और भी दबाव देखने को मिल सकता है। आई डी बी आई बैंक में बहत्तर रुपए के टारगेट के साथ बिकवाली करके चलिए, पचहत्तर रुपए पचास पैसे का आपको इसमें स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस लगाना होगा। अपोलो हॉस्पिटल होगा जिसमें कि आज के ट्रेड में बिकवाली करने की सलाह होगी। देखिए इस शेयर के जो मंदी के सौदे करीब बारह परसेंट के आसपास के बढ़ते हुए दिखे हैं, हुआ जो चेंज हुआ है, शेयर में गिरावट देखने को मिल रही है। ग्यारह सौ साठ रुपए के टारगेट के साथ बिकवाली करके चल सकते हैं। टाटा केमिकल में दबाव देखने को मिल सकता है, छह सौ अस्सी रुपए के टारगेट के साथ बिकवाली कर सकते करके चल सकते हैं। अपने कुछ इंपॉर्टेंट मूविंग एवरेज के नीचे आके कारोबार कर रहा है वापस ये शेयर, तो दबाव देखने को मिल सकता है। ओरेकल फाइनेंशियल बतौर ई पी एस शेयर मैंने उतारा है, ये एक ऐसा शेयर I T sector में देख सकते हैं जिसमें लगातार पांच सत्रों से जब बाजार में रिकवरी थी दो दिनों में तो भी इस शेयर में दबाव देखने को मिल रहा है। सीरीज के शुरुआत से लगातार शेयर में मंदी के सौदे बने हुए हैं, सैंतीस सौ पचहत्तर रुपए के लक्ष्य के साथ बिकवाली करके चल सकते हैं।
तो मैंने और रजत ने अभी तक आपको दस शेयर बताया, दस में से छह शेयर बिकवाली के ही बताए गए हैं, चार शेयर खरीदारी के हैं।
लेकिन कल जो सबसे ज्यादा सेक्टर पिटा था वो था बैंकिंग, तो आज भी हो सकता है कि दबाव ही देखने को मिले।
आप सोचिए कि कल पी एन बी दस बजे के शो में मैंने बिकवाली करने सलाह दी थी, उस समय पी एन बी जो करीब सात परसेंट के आसपास का डाउन साइड था। मैं संदीप की बात हुई थी, संदीप कहता और डाउन साइड देखने को मिल सकता है, हम दोनों का कन्विक्शन था कि थोड़ी गिरावट देखने को मिली, फिर भी मैंने उसमें बिकवाली करने सलाह दी थी। शेयर जो है तेरह परसेंट डाउन हो गया, तो
अच्छा, मोटी मोटी बात यह कि सौ रुपए के लेवल्स के नीचे अब अट्रैक्टिव है या फिर बिकवाली और रही है।
के नीचे चला गया। टारगेट मैंने सौ रुपये का दिया था, मैंने कहा था सौ रुपये के नीचे का टारगेट दिया था, कल सौ रुपये के आसपास का वो अचीव भी हुआ, उसके नीचे भी गया। और जिस तरह से तकनीकी तौर पे चार्ट दिख रहा है, जो मैंने आपको पहले भी बताया था कि रिकैपिटलाइजेशन वाली पूरी खबर खत्म हो रही है शेयर में, और जो दिख रहा था उसमें इसका लेवल बहुत नीचे का दिख रहा है। तो देखना पड़ेगा पी एस यू स्टॉक्स और कितना मूड खराब कर सकते हैं, क्योंकि हर रोज कुछ ना कुछ नया निकल के आ रहा है इस मामले में। अब ये खबर आ रही है कि नीरव मोदी ने दिवालिया होने की अर्जी डाली है यू एस विदेशों में, तो अब ये इस तरह की जब बातें निकल के आए तो कहीं ना कहीं सेंटीमेंट थोड़ा सा खराब तो करता ही है।
चलिए, लेकिन कुछ और ट्रेड्स की बात करते हैं जो आज के सत्र में एक्टिव हो सकते हैं। देखिए, हम बार बार कह रहे हैं कि आज सीमेंट पैक हो सकता है कि यहाँ पर एक्शन जरूर देखने को मिले और उसमें भी अब काउंटर स्पेसिफिक होना होगा। मैंने तो आज खबर के बलबूते बिनानी इंडस्ट्रीज को शामिल किया क्योंकि यहाँ पर खबर यह है कि सीमेंट कारोबार के लिए दालमिया भारत कंसोर्शियम जो है उसने सबसे एग्रेसिव बोली लगाई है छह हज़ार तीन सौ पचास करोड़। यानी सबसे एग्रेसिव बोली लगाने का मतलब कि एक बड़ा ब्रांड जो है वो एक एक इनका सीमेंट कारोबार खरीद सकते हैं। अब यहां पर जो तेजी बनेगी तो हो सकता है कि एक सौ पंद्रह से एक सौ सोलह तक के जोन्स आज ही बनाने इंडस्ट्रीज पे देखने को मिल जाएं। एक सौ दस का लगा लीजिए एक स्टॉप लॉस। लेकिन तमाम जो Small Cap और Mid Cap प्ले होगा सीमेंट पैक में आज के सत्र में वो अट्रैक्टिव प्ले हो सकता है। आप नजर रखें तमाम सीमेंट स्टॉक्स पे, Small Cap और Mid Cap स्टॉक्स पे। इसके अलावा अगर बेचकर चलना है तो वो है पी वी आर। देखिए, पांच trading sessions one way track पे टूटा है ये पर्टिकुलर स्टॉक, लेकिन कोई राहत नहीं है। तमाम एवरेजेस के नीचे आके अभी ट्रेड कर रहा है। बाजार पे कोई भी पुल बैक आया और इसमें भी कोई भी पुल बैक आया तो ट्रेडर्स के पास एक अपॉर्चुनिटी होगी दोबारा से शॉर्ट्स ओपन कर दें, यानी कि बिकवाली करके चलें। आज के सत्र में अगर बेचते हैं तो कल की क्लोजिंग के हिसाब से आपको वन थ्री फोर फोर ये लगाना है एक स्टॉप लॉस और वन थ्री वन जीरो तक के टारगेट्स पी वी आर पर देखने को मिल सकते हैं।
आज का जो मैं अगला शेयर होगा जिसमें दबाव देखने को मिल सकता है, आई सी आई सी आई बैंक होगा, थोड़ा एग्रेसिव कॉल होगा। कल के ट्रेड में देखिए थोड़ी सी गिरावट देखने को मिला है, जिस तरह से बैंकिंग स्टॉक्स में दबाव देखने को मिला है उसमें लगता है कि आई सी आई सी आई बैंक में थोड़ा सा दबाव देखने को मिल सकता है। आज के ट्रेड में तीन सौ पच्चीस रुपए का स्ट्रिक्ट स्टॉपलॉस लगाइए, लेकिन तीन सौ पंद्रह रुपए के टारगेट के साथ आप बिकवाली करके चल सकते हैं। रिस्क रिवॉर्ड रेशियो देखिए काफी फेवरेबल दिया गया है। इसके अलावा आज का जो मैं अगला शेयर होगा टाटा स्टील होगा, जहां पे दबाव देखने को मिल सकता है। जिस तरह से डॉलर इंडेक्स में थोड़ा उछाल देखने को मिला उसकी बस इस बात की गुंजाइश है कि मेटल शेयर में दबाव देखने को मिल सकता है। टाटा स्टील, वेदांता जैसे स्टॉक्स देखिए, खासतौर पर हिंडाल्को जैसे स्टॉक्स देखिए, वहां बीते कुछ दिनों में एक अच्छी रैली देखने को मिली है। रैली के बाद इस बात की गुंजाइश है कि टाटा स्टील जो है वापस से कमजोर हो सकता है, थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकती है। फिफ्टी डे के नीचे जाने की पूरी संभावना है। छह सौ पचास रुपए के टारगेट साथ बिकवाली करके चल सकते हैं। छह सौ चौहत्तर रुपए का आपको इसमें स्टॉप लॉस लगाना होगा।
अगला शेयर जो होगा वो होगा रिलायंस कैपिटल। देखिए ए जी ए डी एडीएजी पैक जो है उसमें हायर लेवल से प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली और ये शेयर कमजोर हुआ। पिछले कुछ दिनों की तेजी के बाद कल अचानक बिकवाली हुई। आर्ली डेली चार्ट्स कमजोर हुए हैं, चार सौ तिहत्तर के लेवल्स के अब नीचे फिसलने के चांसेस ज्यादा हैं। चार सौ पैंसठ ये आज के दिन का लगा लीजिए एक टारगेट और चार सौ छिहत्तर का एक छोटा सा स्टॉप लॉस रिलायंस कैपिटल पे आज के ट्रेडिंग सेशन में लगाकर चल सकते हैं। अच्छा, एक और पॉकेट जो अट्रैक्टिव हो सकती है वो है F M C ji. Lower and पे खरीदारी देखने को मिल रही है। इनफैक्ट आज बड़े ब्रोकिंग हाउसेस की नेस्ले में भी यहाँ पर पॉजिटिव रिपोर्ट है, लेकिन मैंने चुना है गोदरेज कंज्यूमर्स को, जिसमें डेरिवेटिव मार्केट का डेटा ठीक है। यहाँ से तेजी अभी और बढ़ी तो इसमें जो टारगेट्स आ जाएंगे एक एक दो जीरो तक के देखने को मिल सकते हैं। एक हज़ार पचासी का लगाना होगा एक स्टॉप लॉस। ये आज के ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव से है, यानी कि एक हज़ार इक्यानवे के ऊपर ही आपको ट्रेड इनिशिएट करने हैं। लेकिन अगर पोर्टफोलियो में रखना चाहें गिरते बाजार में तो इसमें स्टैगर्ड वे में खरीदारी की जा सकती है।
आज का जो अगला शेयर होगा मदरसन सुमी होगा, जिसमें कि दबाव देखने को मिल सकता है। देखिए एक ऐसा शेयर जिसने लगातार अंडर परफॉर्मेंस दिखाई है, हालांकि बीते सत्र में हल्की सी मजबूती एक समय देखने को मिली थी, कल खरीदारी करने की सलाह भी दी गई थी क्योंकि ऑटो नंबर्स आने थे, उससे पहले मजबूती देखने को मिल सकती थी। अब कुछ ब्रोकरेज हाउसेस की रिपोर्ट भी आई, बहुत अच्छे तो नहीं देखने को मिल रहे हैं। आवली चार्ट पर शेयर में कहीं ना कहीं जो है जिस तरह से लास्ट के आधे घंटे में जो है दबाव देखने को मिला था, वैसे में गुंजाइश है कि शेयर में दबाव देखने को मिल सकता है। तीन सौ बीस रुपए के टारगेट के साथ बिकवाली करके चल सकते हैं। तीन सौ इकतीस रुपए का आपको इसमें स्टॉप लॉस लगाना होगा। सीमेंस होगा एक शेयर जिसमें कि दबाव देखने को मिल सकता है। बीते हफ्ते भी मैंने शेयर में कहा था कि दबाव देखने को मिल सकता है, उसके बाद से लगातार गिरावट ही देखने को मिले, यानी छह सत्रों से शेयर में गिरावट जारी है। जब बाजार में एक रिकवरी थी, दो दिनों तक लगातार उछाल देखने को मिला था, इस शेयर में कहीं से रिकवरी के संकेत देखने को नहीं मिल रहे हैं। डेली को छोड़िए, अब वीकली चार्ट पे शेयर बेहद कमजोर हो चुका है। ग्यारह सौ चालीस रुपए के टारगेट के साथ आप बिकवाली करके चल सकते हैं। ग्यारह सौ सत्तर रुपए का आपको इसमें स्टॉप लॉस लगाना होगा।
हम्म लेकिन मार्केट्स पे आज जो गिरावट है वो डेफिनेटली देखने को मिल सकती है। अच्छा मनीष, एक और इंपॉर्टेंट बात यह है कि हम जो काउंटर स्पेसिफिक बात कर रहे हैं तो हम बिकवाली के सौदों की ज्यादा बात कर रहे हैं। मार्केट्स पे ये लार्ज कैप और Small Cap के बीच में फिर से डिफरेंशियल है। अभी भी वैल्यूएशन सपोर्ट नहीं कर रहे हैं Mid Cap और Small Cap स्टॉक्स को।
देखिए भारत, मैं बिकवाली के सौदे की इसलिए बात कर रहा कि भाव भगवान से वाली बातें हैं, चूंकि संकेत खराब देखने को मिल रहे हैं तो बेच के कमाने में कोई दिक्कत नहीं है, इसलिए ज्यादातर बिकवाली के सौदे ही बता रहे हैं। कल हालांकि एक ट्रेंड देखने को मिला था, कल पी एस यू बैंक Nifty और पी एस यू बैंकिंग के इंडेक्स को हटा दे आप, तो आप एक ट्रेंड देखेंगे बाजार हरे में बंद हो, क्योंकि उसने ही सबसे ज्यादा करीब एक समय पी एस यू बैंक Nifty का जो इंडेक्स है चार परसेंट के आसपास ग्राउंड था, बैंक Nifty में गिरावट देखने को मिली थी। बाकी हैवी वेट स्टॉक्स में खरीदारी थी। चिंता तब हो सकती है कि हैवी वेट शेयरों में अगर बिकवाली बढ़ती है तो वो चिंता हो सकता है। और अब छोटे मतलब शेयर में देखिए बहुत मजबूत पुल बैक रैली तो देखने को नहीं मिली है, तो अगर यहां से थोड़ा कमजोर होते हैं, पांच सौ के नीचे अगर आज दिन भर कारोबार करते हैं तो थोड़ी दिक्कत बढ़ सकती है।
क्रूड का इन लेवल्स पे टिकना, साथ ही साथ ब्याज दरों का बढ़ना, ये कुछ खतरे की घंटी ऑलरेडी है इंडियन मार्केट्स के लिए। अब देखना होगा कि आज मार्केट्स कैसे पैन आउट होती हैं।
बाकी कसर जो है पॉवेल के बयान ने जो है पूरी कर दी है।
चलिए ठीक है, लेकिन यू एस मार्केट पे गिरावट थी, उसका असर तो देखने को मिलेगा इंडियन मार्केट्स पे। दो ट्रेड्स कौन से हैं जो आपके पोर्टफोलियो में तगड़ी कमाई करा सकते हैं, आज के सुपर हिट शेयर्स भी देख लेते हैं।
बाजार में मूड नेगेटिव है, लेकिन एक स्टॉक जो फोकस में रहेगा वो रहेगा यू पी एल, जिसमें आज आप ट्रेड कर सकते हैं और वो भी पॉजिटिव साइड पे करेंगे तो यहाँ पर ज्यादा रिस्क रिवॉर्ड रेशियो आपके फेवर में बैठेगा। मोतीलाल ओसवाल फाइनेंशियल की रिपोर्ट है और जो टारगेट देखिए आप जो दिए हैं वो है नाइन फोर्टी फाइव। कवरेज शुरू की है इस पर्टिकुलर स्टॉक पे, तो कहीं ना कहीं तेजी का कैंडिडेट है। हम देख रहे हैं इस सीरीज में जब से ये सीरीज शुरू हुई है कोई भी डिप आ रही है तो ट्रेडर्स यूज कर रहे हैं इसको खरीदारी करने के लिए। आप सात सौ पंद्रह का लगा लीजिए एक स्टॉप लॉस और सेवन थर्टी फाइव आज का ट्रेड यू पी एल पे खरीदारी करके चलें। लेकिन ये जो केमिकल्स से जुड़ी जो कंपनी है यहाँ पर वैसे भी पिछले कुछ दिनों में एक्टिविटी स्ट्रांग हो रही है और बाजार चेज कर रहे हैं उन स्टॉक्स को जहां पर आने वाले समय के लिए अर्निंग्स डिस्काउंट होती हुई नजर आए, यानी कि यहाँ पर जो ग्रोथ कंपनीज हैं बाजार पे उन पे कहीं ना कहीं ज्यादा मूड पॉजिटिव बनता हुआ नजर आएगा। यू पी एल जिसमें से एक है। मोतीलाल ओसवाल फाइनेंशियल सर्विसेज सेवन थर्टी फाइव का आज आप टारगेट रखें, उनका एग्रेसिव टारगेट है नौ सौ के पार का, लेकिन आप आज के लिए सेवन थर्टी फाइव का टारगेट रखें और स्टॉप लॉस सेवन पंद्रह का रखना होगा।
हाँ, लेकिन ब्रोकर हाउस की जैसे रिपोर्ट आई और ये ऐसे कुछ एक ऐसे स्टॉक्स हैं जो हो सकता है कि बाजार की गिरावट में संभलने की कोशिश करे, या इसमें हो सकता है गिरावट बहुत ज़्यादा इन शेयरों में देखने को नहीं मिले, क्योंकि कहीं ना कहीं इन शेयरों में जो है जो बजट का ट्रिगर है उसके बाद के जो सरकार के खर्चे हैं वो ट्रिगर लगातार इन शेयरों में हावी होता रहा है और यही वजह है कि इन शेयरों पर लगातार टारगेट भी रिवाइज होते रहे ब्रोकर हाउसेस की तरफ से और खरीदारी करने की सलाह दी जा रही है। लेकिन ऑयल India होगा मेरी तरफ से शेयर जिसमें कि मुझे लगता है दबाव देखने को मिल सकता है। और लगातार मैंने बिकवाली के सौदे ही ज़्यादातर बताए हैं। मुझे लगता है कि शेयर में गिरावट देखने को इसलिए मिल सकती है कि बाजार में देखिए दो दिनों में नब्बे नब्बे अंकों की तेजी देखने को मिली, यानी बाजार में एक शानदार रिकवरी देखने को मिली थी, लेकिन ये शेयर पूरी रिकवरी में भी रिकवर नहीं कर पाया। हंड्रेड डेमा को तमाम कोशिशों के बावजूद, अच्छी खरीदारी के बाजार में बावजूद ये पार नहीं कर पाया है। और जब संकेत खराब है तो हो सकता है कि इन शेयरों में दबाव तेज देखने को मिले। ये जब बाजार में गिरावट आई थी तो कुछ एक शेयर जो बहुत ज्यादा टूट गए थे उसमें ऑयल India जैसे शेयर थे और रिकवरी दिख नहीं रही है। वायदा बाजार में कोई बहुत अच्छे तेजी के सौदे बनते हुए दिख नहीं रहे हैं। तो इस बात की गुंजाइश है कि जब बाजार कमजोर होगा तो इन शेयरों में वापस से गिरावट तेज हो सकती है। तीन सौ चालीस रुपए के टारगेट के साथ आप बिकवाली करके चल सकते हैं। तीन सौ बावन रुपए का आपको इसमें स्टॉप लॉस लगाना होगा। तो मैंने और रजत ने आपको बीस शेयर बताए। अधिकांश शेयर आज के ट्रेंड में आप देखेंगे तो बिकवाली के ही बताए गए हैं, क्योंकि एस जी एक्स Nifty में अभी भी करीब साठ अंकों की गिरावट देखने को मिल रही है और अभी भी कम से ये कह सकते हैं कि एस जी एक्स Nifty दिन के निचले स्तरों के आसपास ही कारोबार कर रहा है। अच्छी बात यह है कि दस हजार पांच सौ के ऊपर टिका हुआ है अभी भी, तो हो सकता है कि बाजार को एक बार दस हजार पांच सौ तीन के आसपास ही ट्रेड कर रहा है। सबकी नजर इसी लेवल के आसपास होगी, क्योंकि सबसे ज्यादा हम देख रहे हैं कि वही यहीं पे देखने को मिल रहा है।
बिल्कुल देखना होगा मार्केट पे जिस तरीके की रैली आई है ना, तो कहीं ना कहीं अब बचाना होगा बाजार को। दस हज़ार पाँच सौ का स्तर जो आज बचना मुश्किल थोड़ा लग रहा है, उसके बाद दस हज़ार चार सौ, इनफैक्ट ये हर सौ सौ पॉइंट के आसपास बाजार में जिस तरीके की तेजी बनी है ना, देखिए मोटी मोटी बात यह है कि जब तक दस हज़ार दो सौ सत्तर का लेवल नहीं टूटता तब तक खतरा नहीं है।
पिछला लो
हाँ, पिछला लो जब तक नहीं टूटता तब तक खतरा नहीं, जैसे ये टूटेगा ना उसके बाद जो पैनिक बनेगा मार्केट में वो दिक्कत क्रिएट कर सकता है। पर मैं समझता हूँ कि अभी बचा जाएंगे, बहुत लंबी सीरीज है इनफैक्ट।
नहीं, मुझे लगता मैं मुझे भी लगता है कि बचा जाएंगे। हालांकि कल के बाद एक्सटेंडेड वीकेंड है तो देखना पड़ेगा कि बाजार किस करवट बैठता है।
हम्म
लेकिन आज शेयरों जिन शेयरों की हमने चर्चा की, एक बार उसका रिकैप ले लेते हैं किसमें खरीदारी बिकवाली करने की सलाह दी है।
आज मैंने एकमात्र शेयर हाइडलबर्ग सीमेंट में खरीदारी करने की मैंने सलाह दी है। जिस तरह से डालमिया भारत ने बिनानी सीमेंट को खरीदा है, इस सेक्टर की हो सकती है छोटे मझोले सीमेंट शेयरों की री रेटिंग होती हुई दिखे। ऐसे में हाइडलबर्ग सीमेंट में आज के ट्रेड में एक सौ पैंसठ रुपए का लक्ष्य हासिल हो सकता है। लेकिन I D B I bank में दबाव देखने को मिल सकता है, बहत्तर रुपए के टारगेट के साथ बिकवाली करके चल सकता है। वायदा बाजार में तेजी के सौदे काफी तेजी से घटे हैं, दबाव देखने को मिल सकता है। अपोलो हॉस्पिटल और टाटा केमिकल्स में भी आज के ट्रेड में दबाव देखने को मिल सकता है, बिकवाली करके चल सकते हैं इन दोनों शेयरों में। ओरेकल फाइनेंशियल को मैंने बतौर ई पी एस शेयर उतारा है, बिकवाली करने के मैं इसलिए सलाह दे रहा हूं कि लगातार देखिए बीते पांच सत्रों से जब बाजार में भी रिकवरी थी, इस शेयर में दबाव ही देखने को मिला। यह शेयर कई सारे अपने इंपॉर्टेंट मूविंग एवरेज के नीचे कारोबार कर रहा है। ऐसे में गुंजाइश है इस बात की कि शेयर में और भी दबाव देखने को मिल सकता है। सैंतीस सौ पचहत्तर रुपए के टारगेट के साथ आप बिकवाली करके चल सकते हैं। आई सी आई सी आई बैंक एक शेयर होगा बैंकिंग में, जिसमें मुझे लगता है कि दबाव देखने को मिल सकता है, बिकवाली करके चलिए तीन सौ पंद्रह रुपए का टारगेट होगा। टाटा स्टील में दबाव देखने को मिल सकता है, डॉलर इंडेक्स में जो उछाल देखने को मिला तो मेटल शेयर में हो सकता है दबाव देखने को मिले, छह सौ पचास रुपए का टारगेट लगाइए। मदरसन सुमी में बिकवाली करने की सलाह होगी, तीन सौ बीस रुपए का टारगेट रखना। ब्रोकरेज हाउस ने थोड़े टारगेट घटाए हैं, थोड़ा सा दबाव देखने को मिल सकता है। सीमेंस एक ऐसा शेयर है जिसमें बीते कई सत्रों से, इनफैक्ट छह सत्रों से दबाव देखने को मिला, गिरावट देखने को मिल सकता है। अभी भी ग्यारह सौ चालीस रुपए के लक्ष्य के साथ बिकवाली करके चल सकते हैं। बतौर सुपर हिट शेयर मैंने ऑयल India को उतारा, जिसमें कि दबाव देखने को मिल सकता है। जो share bazaar की रिकवरी में कहीं से रिकवर नहीं हो पाया, आज चूंकि संकेत खराब देखने को मिले हैं तो शेयर तीन सौ चालीस रुपए का टारगेट हासिल कर सकता है नीचे की तरफ।
चलिए, शुरुआत मैंने की है वेदांता के साथ। गाइडलाइंस जारी हुई हैं ये जो ऑक्शन प्रोसेस है उसके ऊपर लेकर, माइनिंग का जो ऑक्शन प्रोसेस उसको लेकर, तो वेदांता आज कहीं ना कहीं एक्टिव हो सकता है। तीन सौ सैंतालीस का टारगेट, तीन सौ सैंतीस का लगा लीजिए एक स्टॉप लॉस। बेचना है तो दो स्टॉक्स रहेंगे, एक है जस्ट डायल और दूसरा है पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन, और दोनों का ही स्ट्रक्चर हाई लेवल पे प्रॉफिट बुकिंग शो कर रहा है, यानी कि टिकना मुश्किल है हाई लेवल्स पे। जस्ट डायल आज चार सौ बयालीस का टारगेट, बेचें इसे चार सौ बावन के स्टॉप लॉस के साथ। और साथ ही साथ पी एफ सी आज का टारगेट रहेगा एक सौ तीन, स्टॉप लॉस एक सौ नौ। बी पी सी एल बीना रिफाइनरी पे कुछ हिस्सा बेचने की खबरें निकल के आ रही हैं, इसकी पुष्टि होना भी बाकी है, लेकिन बी पी सी एल आज चार सौ तैंतीस से चार सौ चौंतीस का एक रखें टारगेट, चार सौ तेईस का लगाना होगा एक स्टॉप लॉस। और ई पी एस शेयर है इन्फोसिस, जिसमें कोटक की पॉजिटिव रिपोर्ट, उनकी एड रेटिंग है, टारगेट दे रहे हैं वन टू फाइव जीरो का। आज आप ट्रेड करते हैं तो वन वन एट जीरो के लक्ष्य के लिए आगे बढ़ें। इसके अलावा बिनानी इंडस्ट्रीज खरीदारी करके चलें। दालमिया भारत कंसोर्शियम सबसे हाईएस्ट बिडर निकल के आया है आ, सीमेंट कारोबार के लिए। आज के लिए एक सौ सोलह का टारगेट, एक सौ दस का स्टॉप लॉस। बेचने के लिए दो स्टॉक्स हैं, एक है पी वी आर, दूसरा रिलायंस कैपिटल, दोनों का स्ट्रक्चर कमजोर है, हायर लेवल पे प्रॉफिट बुकिंग आज भी देखने को मिल सकती है। गोदरेज कंज्यूमर्स वन वन टू जीरो के टारगेट के लिए खरीदें, वन जीरो एट फाइव का लगा लीजिए एक स्टॉप लॉस। और सुपर हिट शेयर रहेगा यू पी एल, जिसमें मोतीलाल ओसवाल फाइनेंशियल की पॉजिटिव रिपोर्ट है, लेकिन आज के लिए टारगेट है सेवन थर्टी फाइव से seven forty, stop loss seven hundred fifteen.
तो मैंने और रजत ने अभी तक आपको बीस शेयर बताया, इसमें अधिकांश सौदे बिकवाली के संकेत थोड़े खराब देखने को मिले। एसजीएक्स Nifty में करीब साठ अंकों की गिरावट देखने को मिली है।